Hello everyone, welcome back to my dealer once again. This is gaurav kumar, you are watching Aqua Life. So friends, आज मैं बात करने वाला हूं कि अगर आपका टैंक का वाटर क्लीन नहीं रहता है तो उसका क्या रीज़न है और कैसे आप उसको सही कर सकते हैं। सो, देख सकते हैं मैं क्या किया, मेरा टैंक वाटर बहुत दिन से मैं क्लीन करने की कोशिश कर रहा था बट वो क्लीन नहीं हो रहा था, जिसके वजह से फिर अनफॉर्चुनेटली मुझे पता चला कि जो मेरा जो Activated Carbon है वो बहुत ही पुराना हो चुका है और मैं कम से कम इसे दो महीने से चेंज किया हूँ। तो मैं Activated Carbon खरीद के लाया और मैं Activated Carbon चेंज करना शुरू किया। देख सकते हैं ये जो Activated Carbon बैग है ये करीब मैं दो महीने से यूज़ कर रहा हूँ। और होता है कि Activated Carbon का कुछ टाइम के बाद इसका लाइफ स्पैन खत्म हो जाता है, जिसके वजह से वो किसी भी चीज़ को, कोई वाटर को जो क्लाउडीनेस है वो अब्जॉर्ब नहीं करता, इसके वजह से आपका टैंक का वाटर Crystal Clear नहीं रह पाता है। तो मैं ये नया Activated Carbon ले आया, ठीक है। इस Activated Carbon 500 ग्राम का Activated Carbon था। पूरा Activated Carbon आपको यूज़ नहीं करना है, अगर पूरा यूज़ करते हो तो आपको फिशेज को प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि आप एक रीज़न देख सकते हैं जो कुछ समय पहले मेरे जो फिशेज को होल इन द हेड हुआ था, तो मैंने बहुत ही गूगल गूगल में सर्च किया, जिससे मुझे पता चला कि ज़्यादा amount of activated carbon use करने से भी फिशेज को होल इन द हेड होता है। इस, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वाटर का पीएच आपका चेंज हो जाता है, वाटर में जितने भी बेनिफिशियली केमिकल होते हैं, बेनिफिशियल केमिकल होता है, वो सारे एब्जॉर्ब कर लेते हैं Activated Carbon. तो कम अमाउंट में Activated Carbon यूज़ करें, ज़्यादा नहीं यूज़ करें। जैसे मैं 500 ग्राम का Activated Carbon था तो मैं 250 ग्राम का Activated Carbon यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले वो करना क्या, Activated Carbon को अच्छे से वॉश कर लेना है, क्योंकि ये थोड़े ब्लैक रहते हैं, क्योंकि ये कार्बन ही तो एक तरह से है, ठीक है। तो इसको अच्छे से वॉश कर लेना ताकि आपके जो वाटर है, aquarium का जो वाटर है वो डर्ट ब्लैक ना हो जाए, नहीं तो क्या होगा पूरा आपका aquarium वाटर ब्लैक हो जाएगा। सो मैंने कुछ करने नहीं किया, बस नया Activated Carbon लिया, फिफ्टी परसेंट रख दिया, फिफ्टी परसेंट मैं यूज़ कर रहा हूँ। और मैं जितने भी सारे आ, फिर मैंने जितने भी कॉटन पैड है उसको सही से एडजस्ट कर दिया ताकि मेरा वाटर क्लीन हो जाए, ठीक है। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे मेरे वाटर क्लीन हो जाते हैं, ठीक है। एकदम Crystal Clear हो जाएंगे, जैसे कि लगेंगे कि आपको एकदम न्यू वाटर, जैसे वाटर है ही नहीं। अगर वो अगर फाउंटेन ना चले, अगर मेरा वाटर का ड्रॉपलेट का साउंड नहीं विजिबल हो तो पूरा लगेगा जैसे Crystal Clear water हो चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे टैंक में सारे फिशेस हेल्दी हैं और फिशेस पूरे अच्छे से विजिबल है, सारे फिशेस कलर देख सकते हैं, ठीक है। तो मेक श्योर करें आप Activated Carbon अपने टैंक में जरूर यूज़ करना है अगर क्लाउडनेस से आप वाटर से हटाना है तो। अगर वीडियो पसंद है वीडियो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, और अगर चैनल पर नहीं हो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Till then take care, bye bye, फिर मिलूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में।